Hello students, class twelfth chemistry में आप सभी का स्वागत है और हम लोग अपने नोट्स का छठवां प्रश्न कर रहे हैं, जिसमें हमने देखा कि हम एल्कोहल से heloalkane बना रहे हैं। तो इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर में हमने एल्कोहल की क्रिया लुकास अभिकर्मक से करवाई थी। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखो, और ये पूरी भाषा के साथ में हमने याद किया था और इसका मैकेनिज्म भी समझा था। एल्कोहल की क्रिया किससे करवाई थी? लुकास अभिकर्मक से, तो भी heloalkane बनते हैं। आज हम सीखेंगे कि एल्कोहल की क्रिया अगर पी सी एल फाइव से करवा दें तो भी heloalkane बनते हैं। तो आइए सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे आंसर किस तरीके से लिखेंगे बोर्ड एग्जाम में। सबसे पहले उत्तर हेडिंग डालेंगे, एल्कोहल से heloalkane बनाना। तो अब हम एल्कोहल एक ले लेते हैं यहाँ पे। देखो, सबसे पहले हम लिखेंगे एल्कोहल की क्रिया, एल्कोहल की क्रिया पी सी एल फाइव से कराने पर heloalkane बनते हैं, heloalkane बनते हैं। अब आपको देखना है कैसे बनते हैं, ये लैंग्वेज आपको लिखना है। देखो कैसे, सबसे पहले कोई एल्कोहल ले लेते हैं, आर बॉन्ड ओ एच ही ले लेते हैं। यहाँ पे आप लिख सकते हो जैसे, ठीक है, आर बॉन्ड ओ एच ले लिया। यहाँ पे हम लेंगे पी सी एल फाइव, क्या लेंगे? पी सी एल फाइव। इस तरीके से हमने ले लिया और यहाँ पे तीर का चिन्ह लगा लिया, ठीक है। तो देखो आर एक सी एल ले जाएगा क्योंकि heloalkane तो बनाना ही है, तो आर बॉन्ड सी एल हो गया। अब इसके साथ में एक एच ले जाएगा सी एल, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान देना है। एक एच ले जाएगा तो एच सी एल बनता है प्रयोगशाला में, एक एच ले जाएगा सी एल। अब तीन सी एल बचे और पी ओ बचा, तो यहाँ पे होगा P O C L three, ठीक है। ऐसे आपको करना है। देखो फिर से समझो, ए-, एक पाँच सी एल है तो एक सी एल ले जाएगा आर, एक सी एल ले जाएगा एच, तो आर सी एल हो गया, एच सी एल हो गया। अब कितने सी एल बचे? तीन बचे, दो निकल गए, एक आर ले गया, एक एच ले गया, तीन बचे तो, और पी और ओ बचा तो P O C L three हो गया। इतना सरल है। अब इसको एक एग्जाम्पल से देख सकते हो। उदाहरण, उदाहरण में आर की जगह पर कोई मूलक ले लेंगे, जैसे कि इस बार मैं सी टू एच फाइव ले लेता हूँ, C two H five O H.
क्रिया किससे करवानी है? पी सी एल फाइव से ही। पी सी एल फाइव क्रिया करेगा। आर की जगह पे सी टू एच फाइव लिख दूँ बस, C two H five C L, तो ये क्लोरोएथेन बन गया और प्लस एच सी एल बनेगा और plus P O C L three बनेगा। ये अपनी एल्कोहल से heloalkane बना सकते हैं। ये बन गया heloalkane, ये बन गया heloalkane. किससे बना है? एल्कोहल से, एल्कोहल से। अब बात करते हैं कि इसके पीछे का मैकेनिज्म क्या है। बोर्ड में तो इतना ही लिखना है कि एल्कोहल की क्रिया पी सी एल फाइव से कराने पर heloalkane बनते हैं। इस तरीके से रिएक्शन बता दोगे आप। लेकिन अब हम बात करेंगे इसकी क्रियाविधि की कि ये होता कैसे है। मैकेनिज्म समझना इम्पोर्टेंट रहता है। तो मैं यहाँ पे हेडिंग डालूंगा क्रियाविधि। तो सबसे पहले हम एल्कोहल को लिखेंगे। कैसे लिख सकते हैं? R bond O bond H, ऐसे लिखना। अगर आपसे कोई पूछे मैकेनिज्म क्या है तो आप ऐसे बना सकते हो। यहाँ पे ऑक्सीजन के पास दो एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं, यानी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दोनों बना दिए। इसके पास आता है पी सी एल फाइव, यानी कि P C L C L C L C L और सी एल। कितने हो गए? पाँच सी एल। तो सी एल फाइव का मतलब तो पाँच ही सी एल होंगे ना। अब आगे बढ़ोगे, तीर का चिन्ह लगा लोगे। अब ऑक्सीजन की आदत क्या होती है कि उसके पास अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन है तो वो दे तो देता है लेकिन खुद के ऊपर प्लस आ जाता है। तो यहाँ पे ये वही करेगा, ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दान कर देगा, यानी उपसंसंयोजी बंध बनाएगा। तो ऑक्सीजन और फास्फोरस के बीच में बॉन्ड बनेगा, तो ये हाइड्रोजन नीचे खिसक आएगा। तो देखो कैसे बनेगा, आर बॉन्ड ओ, ये हाइड्रोजन नीचे खिसक के आ गया, ये देखो, और फिर आ गया पी, बन गया बॉन्ड, ऑक्सीजन के ऊपर आ गया प्लस, ठीक है। और जैसे ही ये बॉन्ड बना तो फास्फोरस की संयोजकता पाँच है और यहाँ पे ऑक्सीजन से बॉन्ड बन गई, तो अब केवल ये चार बॉन्ड बनाएगा सी एल के साथ, एक सी एल रिलीज कर देगा, एक दो तीन चार, एक सी एल उसने निकाल दिया अपना। क्यों? क्योंकि वैसे भी उसके पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं, ऑक्सीजन इसको डोनेट करेगा, तो ये सी एल वैसे भी बहुत ज़्यादा ऋण विद्युतीय है तो ये निकल जाएगा, यहाँ से निकलना चाहेगा, क्योंकि ये वैसे भी ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच के रखा था। जैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन इसे मिले फास्फोरस को, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा हो गया, तो इसने सी एल को रवाना कर दिया, तो सी एल एक गायब, चार सी एल बचे। दूसरी थ्योरी ये है कि फास्फोरस कितने बंध बनाता है? पाँच बंध, तो पाँच बंध उसको कैसे भी बनाना है, तो एक बॉन्ड जब वो ऑक्सीजन के साथ में बना लेगा तो छः बॉन्ड हो जाएंगे, तो एक सी एल उसे रिलीज करना पड़ेगा, तो हो गए ना पाँच वापस से।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो फास्फोरस के पाँच बॉन्ड ही दिखाना है। तो अगर ये सी एल भी बनाते तो छः बॉन्ड हो जाते, इसलिए फास्फोरस ने अपने सी एल को रवाना कर दिया। ये यहाँ पे ऐसे समझना है। तो यहाँ पे कोई चार्ज नहीं आएगा। लेकिन ऑक्सीजन अब क्या करना चाहता है? डिस्चार्ज होना चाहता है, पहले जैसा होना चाहता है, बिना चार्ज का। ठीक है, तो वो चाहता है वो अपने इलेक्ट्रॉन वापस लेगा, इससे नहीं लेगा, फास्फोरस को तो वो देने में लगा है, अपने घर के सदस्यों से, अपने ही मॉलिक्यूल से लेगा। तो इस इस बार वो आर से नहीं लेगा, वो एच से लेगा। अब आपको यहाँ पे समझना है कि एच से क्यों लेगा, क्योंकि प्रोडक्ट में हमारा एच सी एल बनता है। पहले ये रिएक्शन लैब में होती है, उसके बाद क्रियाविधि प्रेडिक्ट की जाती है कि ऐसा हुआ होगा होगा। तो इसलिए ये जो एच है, ये जब निकलेगा तभी तो एच सी एल बनाएगा। तो ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन अपने पास ही रखता है और हाइड्रोजन को बिना इलेक्ट्रॉन के छोड़ता है। तो H plus मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी के साथ छोड़ता है, इसको यहाँ से रवाना करता है। तो देखो क्या हो गया अगले स्टेप में। अगले स्टेप में आर बॉन्ड ऑक्सीजन अब डिस्चार्ज हो गया और बॉन्ड पी के साथ में है, यहाँ पे चार सी एल हैं, एक दो तीन और चार, और इसने हाइड्रोजन को रवाना कर दिया H plus की फॉर्म में। तो H plus और सी एल माइनस जो हैं आपस में मिल जाएँगे और एच सी एल बना लेंगे। तो यहाँ पे हम और आगे ये भी लिख सकते हैं कि ये बनेगा एच सी एल। क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये हो जाता है इस तरीके से। मैकेनिज्म ऐसे ही होता है, क्योंकि पहले वाले में आर से लिया था, अब एच से ले लिया। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें देखना पड़ता है कि यहाँ पे एच है और एच निकलेगा, सी एल माइनस है, तभी तो एच सी एल बनेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखना कि जहाँ एच सी एल बन रहा है तो वहाँ से एच से होगा। लेकिन आगे फिर से अब फिर इसके पास यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन क्योंकि वापस मिल गए उसे, तो ये फिर से यहाँ दान करना चाहता है। इसलिए दान करेगा क्योंकि इसकी आदत है। दान करेगा, खुद पे प्लस आ जाएगा तो खुद के ही सदस्यों को भगाएगा और फिर उदासीन हो जाता है, फिर वापस उसके पास दो लोन पेयर यहाँ, दो लोन पेयर यहाँ, तो फिर दान करता है। तो फिर इसने फास्फोरस को दिए, तो देखो क्या हो गया, आर बॉन्ड ऑक्सीजन, और एक बॉन्ड तो बना ही था, फिर से इसने लोन पेयर दे दिए तो दो बॉन्ड बन गए ऑक्सीजन और फास्फोरस के बीच में। तो अब फास्फोरस को मेंटेन करके रखना है अपने पाँच बंध, तो अभी अगर ये चारों बनाएगा तो हो जाएँगे ज़्यादा, छः हो जाएँगे, तो एक क्लोरीन फिर वो अलग कर देगा। तो सी एल, सी एल और सी एल, अब उसने क्या कर दिया, क्लोरीन को अलग कर दिया। आया समझ में कि नहीं? तो यहाँ पे देखो फास्फोरस के पाँच ही बॉन्ड हैं, क्योंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया तो उसने अपना एक क्लोरीन फिर खोना पड़ा, यानी वो क्लोरीन को रवाना करेगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन वैसे भी ज़्यादा हो रहे हैं।
तो यहाँ पे सी एल निकल गया, लेकिन ये वाला जो ऑक्सीजन है इसने इसको दान किया है तो इस पर फिर से एक बार प्लस आ गया। अब वो फिर डिस्चार्ज होना चाहता है तो अब वो आर को भगाएगा, आर को भगाएगा, प्लस फॉर्म में ही भगाते हैं। तो अब जब कोई परमाणु निकलेगा तो इलेक्ट्रॉन वो उसके छीनेगा और फिर उसको भगाएगा तो प्लस आ जाएगा इस पर, इस पे इलेक्ट्रॉन की कमी है और ये फिर डिस्चार्ज होके क्या बनेगा, प्लस लगाना पड़ेगा, बॉन्ड टूट गया है क्योंकि P O C L three, तो क्या बन गया P O C L three. तो आप ऐसे लिख लो, O double bond P C L C L C L, O double bond P C L C L C L, और यहाँ पे ये सी एल निकला था। तो जो सी एल माइनस था जो निकला था ना इसके पहले वाले स्टेप में, और ये आर प्लस इसने दे दिया, तो आर प्लस और सी एल माइनस रिएक्ट कर जाएँगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा क्या, R bond C L, R plus C L, so R bond C L, और एक अपना एच सी एल भी बना था तो वो प्रोडक्ट भी यहाँ पे लिख लेते हैं। साथ में ये वाला भी बन रहा है जो कि P O C L three है, तो P O C L three भी बन गया। और यही तीनों चीज़ें हमारे इसमें भी बन रही हैं। देखो P O C L three, H C L, R C L, ये इसका मैकेनिज्म हो गया। तो आपको बोर्ड एग्जाम में तो केवल इतना ही लिखना है, लेकिन थोड़ा सा मैकेनिज्म बताना ज़रूरी होता है, इसलिए बता रहे हैं। तो ये अब हम चलते हैं नोट्स में कि आपको कैसे लिखना है। तो नोट्स ये भी समझ लो नोट्स ही हैं, इसको इसके आधार पे आपने समझा है तो आप इसको ही नोट कर सकते हो, नहीं तो पीडीएफ नोट्स मेरे पास हैं जो कि मैंने लिखे हुए हैं खुद से, फिर उसके बाद मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। पहले मैंने खुद पढ़ा है अच्छे से, पूरा रिवाइज किया है मैंने जो ट्वेल्थ में चीज़ें पढ़ी थी, फिर आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ। तो ये हैं अपने नोट्स। इसमें विधि नंबर सेकंड क्यों लिखा है, क्योंकि एल्कोहल से हमने लुकास अभिकर्मक का रिएक्शन करवाया था तो एक बना था heloalkane. अब हमने एल्कोहल की क्रिया पी सी एल फाइव से करवाई है तो भी हमारा heloalkane बनता है। तो ये एक उदाहरण लिखा है, एथेन प्रोपेन वाला लिख दिया है, मैंने समझाया एथेन से है, तो आप कोई भी एग्जाम्पल लिख सकते हो, मैथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, और ये पूरा मैकेनिज्म है तो इसको भी नोट कर लेना। पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप मुझे मेरे नंबर पे मैसेज करना, वहाँ पे मैं आपको पीडीएफ नोट्स पीडीएफ के फॉर्म में भेज दूँगा, ठीक है। मैंने अपना नंबर बता दिया है, आप चैनल पर विजिट करेंगे देखेंगे तो मेरा नंबर आपको मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम पढ़ने वाले हैं, मैं पेज पलटा के आपको दिखाऊंगा। पेज पलटा के क्या दिखाने वाला हूँ कि अब एल्कोहल की क्रिया हम पी सी एल थ्री से करेंगे। अभी तो हमने पी सी एल फाइव से करी है, लेकिन अब पी सी एल थ्री से करेंगे और ये आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलेगा और इसका मैकेनिज्म काफ़ी बड़ा है तो पूरा आप समझोगे, ठीक है। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.